इन दौर होलकर स्टेडियम में भारत और बांगलादेश के बीच होने वाले टेस्ट मैच को लेकर MPCA ने तयार यां तेज करती है बे मौसम वारिश की समस्या से निपटने के लिए मैच का बीमा करवाया जाएगा इस बात की घोशना MPCA के अध्यक्ष अभिलाश खांडेकर ने जिचियाना नियूस से खास बातचीत में की उन्होंने आगे ये भी कहा कि खिलाडियों की सुरक्षा और महमार नवाजी के लिए MPCA ने विशेश प्लान बनाया है इन दौर में मैच के माध्यम से स्वच्चता और प्लास्टिक फ्रीश शहर का संदेश भी दिया जाएगा पेश हमारे समवादाता अभिशेख मिश्रा की MPCA अध्यक्ष अभिलाश खांडेकर से खास बातचीत के कुछ अंश होलकर स्टेडियम में 14 से 18 नमबर के बीच भारत और बांगलादेश के बीच टेस्ट मैच खिला जाना है बड़ा ही महतपूर्ण ये मुकाबला भी है और काफी जिग्यासाएं भी है इस मैच को लेकर और तमाम खेल प्रेमियू में उत्सुकता भी है हमाँ साथ इस वक्त मोजूद है MPCA के अध्यक्ष श्री अभिलाष खांडेकर जी हम प्रयास करेंगे कि आगर किस तरह की तैयारियां मैच को लेकर यहां पर जारी है वो उनसे जानकारी लिए और साथ इसाथ किस तरह की चुनोती भी है इस पूरे बड़े आयोजन को सफल मैच के से उसकी तैयारियां चल रही है 14 तारीक से जैसा आपको मलूम है 14-18 पांच दिन ये मैच खिला जाएगा टेस्ट मैच और लोगों ने इसमें काफी रुची दिखाई है मंगलादेश की टीम और भारत की टीम 11 तारीक को इंद और पहुच जाएगी और टिकिट सेल हमारा देरे देरे बढ़ने लगा है और हमारी तैयारियां तीन तरीके की होती है एक तो यह होती है कि पिच ठीक ठाक रहे आउट फिल अच्छा रहे मतलब मैदान अच्छा रहे दूसरी विवस्ता होती है कि हमारी 27 जार स्पेक्टेटर सर्था दर्शक जो आते हैं उनको क इसी भी तरीके से प्रवेश में दिकत निहीं हो बाहर जाने में दिकत नहीं हो और तीसरी तायरी होती है कि हमारे जो MPC ए के मेंबर्स है साथ साथ में बाकी लोग भी जो यहां पर आते हैं उनके खाने पीने की विवस्ता हैं उनको किसी भी तक क्योंकि दिन भर बैठेंगे तो उनको भूग भी लगेगी बार लेकिन हम अंदर स्टेडियम के कुछ ले जाना सब कुछ वरजीत है तो इसलिए उनके खानपान की विवस्ता भी देखना है क्रिकेटरों की ड्रेसिंग रूम्स की विवस्ता देखना है क्रिकेटर्स जो शहर में आने के बाद में होटेल में जाएंगे उनकी सुरक्षा का प्रबंद भी करना है यह सारी चीजे हमारी चल रही है स्टेडियम की जो कुरसियां है अब वो जो इसको मेंटेनंस कहते हैं कभी टूट फूट होती है उनकी अभी तैयारियां सब चल रही है ताकि दर्शों को को दिक्कत नी हो और मूल बात यह है जैसा आपने कहा कि निश्यतूर से काफी चुनोतिया है बड़ा मैच है आठ दिन और जो इनोंने पिछले दिनों में मिटिंग करी थी तो अडिमीनेल कमिश्णर श्री अका इस्रीपाटड़ी जी एडी जी श्री वरूंक पूर जी हम से लगातार बाकि सभी इनmistव notes कि बात है और हम सब लोग इसको बहुत अच्छे तरीके से आएउजित करेंगे दूसरी करने वाले हैं कि रिसाइकल रियूज और इस तरीके के जो परियावरण से संबंदी चीजे हैं हमारा स्रेडियम बहुत साफ रखा जाता है डूरिंग मैज भी बहुत कचरा नहीं होता है पटापट उठवा लेते हैं प्लास्टिक पर पाबंदी लगा रखी हमने और इन सारी दबाव है कि हम बहतर से बहतर आयोजन इस डेस्ट मैच का करें प्लास्टिक फ्री शहर का भी संदेश इस बार मैच के माध्यम से दिया जाएगा वो किस तरह का सर एक पूरा प्रोजेक्ट रहेगा एक प्रोजेक्ट नहीं है हम बीज बीज में अनाउंस्मेंट करेंगे य इसे जो दर्शक आएंगे उनके मन पर प्रिकेट के साथ में इस चीश का भी प्रभाव पड़े कि हमारे नगर को या हमारे शहर को साफ रखने के जिम्मेदारी हर नागरी के सिर्फ सरकार की या नगर निकम की नहीं है तो उस तरीके के संदेश भी हम देने की कोशिश करें कम से कम यूद यहीं आपको पानी पीने की ज़रूत नहीं है तो भी आप ग्लास में पानी लेके आप ग्लास फेक दोगे नीचे या उस तरीके कूछ उजे विजह ज्यादा सज़ करेंगे तो कहने का मतलब यह है कि परियावरन के प्रतियब सज़कता सभी लोगों के में ख मारी फान्स दिन तक लगाता है, इनगे चलता है तो बहुत सारी लोग सजार लोग के आसवरास आधी की अपक्षा है, हो सकता है कुछ कम जाता हूँ कि लिकिनी इतने लोग अगे सरेडियम दाश करना और उनकी तरफ से भी इस बड़े jisको महायग्य हैं जिसको गेते हैं परियावरन के रूप में उसमें उनकी भी आहुती लगे इसलिए हम उनको आवान करेंगे सर इस बार बे मोसम बारिज जो लागातार जारी है उसने भी कही ना कहीं सभी शेत्रों में तुड़ा तनाव बढ़ा दिया है कई काम प्रभावीत हूं मैच में क्या सर इस तरह के मोसम से निपटने के लिए बीमा वगेडा क्योंकि पिछले टेस्ट में भी बीमा हुआ था क्या कुछ अभी प्लानिंग है देखिए बीमा बड़े-बड़े पियोग निपटने भी बड़े हैं तु फिर जो टिकेट खरीजने वाला है वो कहीगा मेरा तो पैसा चले गया तो हम उनको वापस कैसे करेंगे पैसा क्योंकि अमने खर्चा बहुत कुछ कर दिया तो बिमा के राशी से उसका मुषका होता है तो बिमा का जो कंसेट यही है कि कोई नुकसान होता है तो उसकी भरपाई करेगी मिमा भी होगा बिल्कुल होगा तैयारी जारी है सर एक महत्पून सवाल यह है कि अभी यह जो शंकला भारत और बांगलादेश के भी शुरूने वाली थी उससे पहले हमने देखा कि एक बार फिर मेश फिक्सिंग का जो बूत था एक जिन ने था फिर बोतल से निकल कर आया शाकीबूल हसन जैसे एक इतने महान खिलाडियों में आने वाला खिलाडी उसमें उलशता नजर आया क्या बी-सी-सी-ई की तरफ से एम-पी-सी-ई को कुछ इस मामले में निर्देशित किया गया कि खिलाडियों के पास अनाधिकरत व्यक्तियों का प्रवेश नहूं या सुरक्षा के लिहाज से इस मामले से जुड़ा कोई सिनेरियो अलग तरीके से प्रेजेंट करने के लिए कुछ बातचीत हुई है बी-सी-सी-ई बी-सी-सी-ई से बातचीत अभी तो नहीं हुई है लेकिन बी-सी-सी-ई किने लोडा कमिटी और सुप्रीम कोड के निर्देश्यों के अनुसार लगातार इन चीजों के उपर और काफी दबाव बना के रखा है सारे स्टेट असोसियेशन पर और मुझी नहीं लगता है कि भारत में इस तरीके का कोई मुद्दा वापस आ सकता है क्योंकि हमारे क्रिकेटर्स भी बहुत इस चीज़ को समझ चुके हैं और एंटी कर्फशन ऑफिसर का अपॉइंटमेंट ओंबोर्समन का अपॉइंटमेंट प्लेयर्स को दूर रखना उनकी सुरक्षा ये सारी के नियम काईदे कानून बीसी सीय ने बहुत अच्छे तरीके से सारे स्टेट असोसियेशन को समझा दिये हैं हमारे यहां पर एंटी कर्फशन ऑफिसर रहेगा प्लेयर से बात नहीं होगी अंपायर से बाते नहीं हो सकती मैच के दोरान उनके टेलीफोन से अलग रखे रहते जो ग्राउंडस मन रहता है पिज्जो बनाता है उससे कोई बाच्ची नहीं कर सकता है तो इस तरीके के बहुत सारी सावधानिया BCCI और मध्यवदेश क्रिकेट असोसेशन दोनों लोग बरते हैं जिससे क्रिकेट का अनंद बहुत अच्छे तरीके से लिया जाए और उसमें किसी भी तरीके की मैच फिक्सिंग या किसी भी तरीके की गड़बड होने के आशंका को दूर रखा जाए सर मेरा अन्तिम सवाल ये था खिलाडियों को बहतर सुधा क्योंकि इंदोर अतिति देवो भवो की परंपरा के लिए भी जाना जाता है दोनों ही यदि हम बात करें टीम के खिलाडियों को एक बहतर महमान नवाजी के लिए क्या क्या तैयारियां की जाए यह देखिए अब जिस तरीके से बीसी सिया ने और क्रिकेटर का जिस तरीके से अब दरजा बढ़ते गया रहा है उससे अब क्रिकेटर्स को साधारन मैच ओफिशियल्स या मैच ओफिशियल्स या साधारन दर्शकों का मिलना जुलना काफी कम हो गया है डेसिंग रूम में भी मैं प्रेसिडेंट होने के बावजूद भी मैं नहीं महाँ जाना चाहूंगा नो मेरी जरूते महाँ पर न मेरा जानी की कोई वो है लेकिन जो मैच ओफिशियल्स जिनको जो जवाबदारिया दिये उसका निर्वहन वो करते हैं और उसके साथ में होटेल्स में जहां पर वो रहेंगे एरपोर्ट से जवाएंगे स्टेडियम के अंदर सब जगे सुरक्षा के पुक्ता प्रबंद कर रहे है मेमान नवाजी के लिए सर्क ट्रडिशनल तरीका तो नहीं अपना है मेमान नवाजी तो जिस तरीके से करेंगे उसमें कुछ विचार कर रहे हैं लेकिन बूल बात यही है कि प्लेयर्स के आसपास हम जनता के लोगों को जाने की बहुत ज्यादा सुविधा दे नी सकते हैं नए नियमों के ताहतिया तर पुराने नहीं भी है और प्लेयर्स एयरपोट से आते हैं सिधे बस्ट बेटे हैं और अपने होटिल भी चले जाते हैं इंदोर के खजराना गणेश मंदीर के भाकतविय हैं कुछ जो भारती खजराना मंदीर जाते हैं उसके बारे में पूरी जानकारी दी है तो कुल मिलाकर एक माहुल जो क्रिकेट का है वो तयार होने लगा है टिकेट की बिकरी जो थोड़ी दी रहे थी उसमें अब वरदी भी नजर आने लगी तो कुल मिलाकर क्रिकेट का माहुल उम्मीद की जा रही है कि आने वाल एक दो दिन में और परवान चड़ सकता है हम हमारी कोशिश इस महा मुकाबले से जुड़ी तमाम खबरें आप तक पहुचाते रहें क्योंकि ना सिरिफ भारती क्रिकेट टीम के लिहाज से बलकि इंदोर के लिए भी ये एक बड़ा ही गोरव शाली शान रहेगा जब भारत और बांगलादेश की टीम इंदोर के होलकर स्टेडियम में केमरापरसन निलेश करोसिया के साथ अभिशेक मिश्रा डीजयाना न्यूज इंदोर